नमस्कार, मेरी YouTube channel PUSHPA KI PAKSHALA में स्वागत है। आज हम बनाएँगे मिर्ची की चटनी बोले चाहे मिर्ची का कूटा बोले, कुछ भी बोल सकते हैं आप इसको। मैंने 250 ग्राम के करीब मिर्ची ले ली हरी और इसको अच्छे से धो लिया। अब मैं इस छन्नी में काट लूँगी, तो क्योंकि हम दोबारा से धोएँगे तो आसानी रहेगी। सारी मिर्ची मैंने काट के तैयार कर ली, उसको धो के एक प्लेट में रख दिया ताकि जो एक्स्ट्रा पानी वो निकल जाए। अब मैं एक खलबट्टा लूँगी, उसमें एक चम्मच राई, जो सरसों के दाने बोलते हैं, इसको मैं कूट लूँगी। इस तरह से आप इस टाइप का कूट के तैयार कर ले और एक में निकाल ले। अब मैं इसके अंदर एक चम्मच सौंफ लूँगी, उसको भी दरदरा कूट लूँगी। इसी के साथ मैं एक चम्मच साबुत धनिया ले रही हूँ, ये भी साथ में कूट के तीनों को एक साथ निकाल लेंगे कटोरी में। और लहसुन ले लिया थोड़ा सा, 20-25 कलियाँ लहसुन, उसको भी कूट लेंगे। और जो मिर्ची है इसका एक्स्ट्रा पानी निकल गया छन्नी से, तो अब मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। आप धीरे धीरे इस टाइप से निकालेंगे तो जो एक्स्ट्रा बीज है उसके वो पीछे रह जाएँगे, क्योंकि बीज ज़्यादा अंदर रहेंगे तो थोड़ा मिर्ची तीखी लगती है। अब मैंने एक कढ़ाई में 2 चम्मच तेल ले लिया है। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इसके अंदर राई, जीरा वगैरह डाल देंगे। इसके अंदर मैंने जीरा डाल दिया और 2 चम्मच मैं मेथी डालूँगी, क्योंकि राई तो हमने वैसे भी कूट के वो ले लिए तो इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। अब जब चटक जाए जीरा वगैरह तो जो मिर्ची है वो और लहसुन दोनों को डाल के मिक्स कर लेंगे। आप मीडियम आंच रखें, नहीं तो मिर्ची जलने लगेगी। हमें मिर्ची को बिल्कुल जलाना नहीं है। इस टाइप से मैं मिक्स करके 5-7 मिनट पका लूँगी। जब ये पक जाएंगे तो हम मसाले डालेंगे। आधा चम्मच के करीब मैं हल्दी डाल रही हूँ और नमक स्वाद अनुसार आप डाल के मिक्स कर लें अच्छे से। ये चटनी है वो बहुत टेस्टी बनती है, तो आप इस तरह से बनाएं। वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पता चले कि इसको कैसे बनाना है। तो इतनी तीखी भी नहीं बनेगी, बहुत टेस्टी बनेगी। आपने कई बार बनाई होगी मिर्ची तो, लेकिन इस टाइप से नहीं बनाई होगी। अब ये 5-7 मिनट मसाले भुनने के बाद मैंने जो धनिया वगैरह कूट के रखे थे वो भी इसके अंदर डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स करके मैं पकने दूँगी इसको। आप ये बना के ज़रूर से ट्राई करें, इसमें बिल्कुल अचार जैसा स्वाद आता है और आप इसको 5-7 दिन स्टोर करके फ्रीज़ में रख सकते हैं, ख़राब भी नहीं होगी। तो आप जैसे पराठे, पूड़ी, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं, बाजरे की रोटी के साथ भी खा सकते हैं। मैंने ढक्कन लगा के इसको 5 मिनट मीडियम आंच पे पका लिया है। आप थोड़ा चेक कर ले, जैसे मेथी के दाने थोड़े बहुत सॉफ्ट हो जाए। तो अब इसमें मैं एक चीज़ डालूँगी, क्या है वो है मलाई। आपने दही वाली मिर्ची खाई होगी, बेसन डाल के बनाई होगी, लेकिन मलाई डाल के कभी नहीं बनाई होगी शायद।
इसमें मैंने फ्रेश जो कल का दूध था उसकी फ्रेश मलाई ले ली दो तीन चम्मच। मिक्स करके आप इसके अंदर डाल दें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा आप सब्ज़ी में। तो मिक्स करके मैं इसको पाँच मिनट के करीब ढक्कन लगा के और पकाऊँगी। और जैसे मलाई को मिक्स कर दें। आप मलाई डाल रहे अगर तो मिर्ची में तेल थोड़ा कम डालें, क्योंकि मलाई भी है ना घी छोड़ देती है, इसलिए फिर ज़्यादा वो ऑयली लगेगी। तो आप उस अनुसार तेल डालें। मैंने पाँच मिनट के करीब पका लिया इसको मिर्ची को ढक्कन लगा के धीमी आंच में, और अच्छे से मलाई पक चुकी है और मिक्स हो गई इसके अंदर। देख सकते हैं इसका कलर और दिखने में कितनी अच्छी लग रही, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। इसके अंदर मैं थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दूँगी और इसको मिक्स करके हम कसूरी मेथी डालने के बाद दो तीन मिनट के करीब पकाएँगे। वैसे हमारी लगभग मिर्ची पक चुकी है, अब ज़्यादा नहीं पकाएँगे। और सब्ज़ी हमारी बन के रेडी है, अब हम गैस बंद कर देंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और एक बार ज़रूर से बना के ट्राई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।